क्या आपको भी बहुत सारे आइडियाज आते हैं लेकिन आप उन्हें इंप्लीमेंट नहीं कर पाते? क्या आपको भी लगता है कि सक्सेस में सिर्फ एक कदम की दूरी है, वो है इंप्लीमेंटेशन? तो आप अप्लाई कीजिए अपनी लाइफ में five second rule. The five second rule नाम की एक किताब है जिसकी लेखिका है Mel Robbins, जिनकी लाइफ में बहुत सारी परेशानियाँ चल रही थी। पैसों की तंगी, नौकरी की परेशानी, फैमिली में प्रॉब्लम्स, इस वजह से नेगेटिव ख्यालों में डूबती जा रही थी। शराब का सहारा उन्होंने लिया इस भंवर से बाहर निकलने के लिए और धीरे-धीरे शराब की लत लग गई। लेकिन सच में अपनी लाइफ को बदलना चाह रही थी, हमेशा एक तरीका ढूंढ रही थी जिससे सब कुछ ठीक कर सकें। एक दिन अचानक से Mel Robbins का ध्यान जाता है टीवी में आ रहे एक प्रोग्राम पर, जहाँ रॉकेट लॉन्च का प्रोग्राम चल रहा था और उल्टी गिनती जो है गिनी जा रही थी, रिवर्स काउंटडाउन चल रहा था, five four three two one. और जब ये five four three two one का रिवर्स काउंटडाउन हुआ तो Mel Robbins को लगा कि मैं भी अपनी लाइफ में इस रूल को अप्लाई कर सकती हूं। अगले दिन सुबह अलार्म का स्नूज बटन दबाने की बजाय, अलार्म को बंद करने की जगह पांच से लेकर एक तक उन्होंने गिना और वो जग गई। दूसरे दिन जब फिर से अलार्म बजा तो उन्होंने वही किया, five four three two one, और वो फिर से जग गई। और ये तरीका उनकी लाइफ में पॉजिटिविटी ऐड कर चुका था, यानी कि जिस काम को करने में उन्हें समय लग रहा था वो टाल रही थी, करना तो चाह रही थी लेकिन टाल रही थी। अब उसका ख्याल आते ही वो फाइव टू वन तक की उल्टी गिनती गिनती थी और उसके बाद कमाल हो जाता था। यहीं से उनकी लाइफ में आया the five second rule, जिस पर उन्होंने किताब लिखी। इस वीडियो में बात करेंगे उसी बुक की और आपको बताऊंगा कि सीख लीजिए उस किताब से कमाल की बातें, क्योंकि सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे। आप देख रहे हैं learning series with RJ Kartik. The five second rule अपनाने के बाद Mel Robbins की लाइफ तो बदल गई, धीरे-धीरे उनकी लाइफ में सब कुछ ठीक होने लगा। लेकिन ये 5 second rule क्या है, इसको विस्तार से समझते हैं। हर दिन हमारी जिंदगी में ऐसे पल आते हैं जो डिफिकल्ट होते हैं, अनसर्टन होते हैं, डरावने होते हैं। इसीलिए हमें अपनी, अपनी जिंदगी में एक करेज की ज़रूरत होती है और ये रूल आपको सबसे बड़ा सहारा देगा आत्मविश्वास पाने का। अगर आप अपनी लाइफ में सेल्फ कॉन्फिडेंस गेन करना चाहते हैं, 5 सेकंड्स का जो रूल है, ये 5 सेकंड्स का रूल आपकी लाइफ के लिए बहुत ईजी टेक्निक है। जब भी आपके मन में किसी काम को करने का विचार आए तो तुरंत 5 4 3 2 1 ये गिनिए और काम को शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर आप रुक जाते हैं तो दूसरा थॉट आएगा जो आपको 100 एक्सक्यूजेस देगा टालम टोल करने के। आप उस काम को टाल देंगे, क्योंकि आपका दिमाग हमेशा आराम करना चाहता है, एनर्जी बचाना चाहता है। यही वजह है कि हर कोई इस टालम टोल का शिकार बन जाता है और जैसे ही मन में कोई ख्याल आता है कुछ इंपॉर्टेंट काम करने का, टास्क करने का, तब तक दूसरा थॉट आता है और 100 एक्सक्यूजेस लेकर के आ जाता है, आपको एक नई परेशानी की तरफ ले जाता है, आप काम नहीं कर पाते हैं। इसीलिए आपके माइंड में जो थॉट्स आ रहे हैं उनको आप भगाइए और 5 टू वन तक ये जो रिवर्स काउंटडाउन है इसे अपनाइए, आप बिना देरी के लाइफ में पॉजिटिविटी के रास्ते पर चलना शुरू कर देंगे। अब बात करता हूं सबसे इंपॉर्टेंट कि ये जो द 5 second rule है ये कहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं, कहां इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज इस फाइव टू वन का जो ये रूल है ना, उल्टी गिनती का, इसको अपना रहे हैं, क्योंकि जैसे ही आपके माइंड में कोई थॉट आ रहा है आप फाइव टू वन गिनिए और काम करना शुरू कर दीजिए। कोई भी आदत अगर आप बदलना चाहते हैं, कोई नई आदत बनाना चाहते हैं, बुरी आदत छोड़ना चाहते हैं, इस 5 second rule को इस्तेमाल में ला सकते हैं। अगर आप सेल्फ कंट्रोल जो है वो हासिल करना चाहते हैं तो इसमें मास्टरी हासिल कर सकते हैं, जिससे आप खुद से दूसरों से बेहतर रिश्ते बना सकते हैं। रोजाना आप खुद को डिसिप्लिन में ढालने में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको डर है, हिचकिचाहट है, किसी चीज़ की फिक्र है, वो कदम नहीं ले पा रहे हैं आप जो अपनी लाइफ को बदलने के लिए लेना है, तब भी ये रूल ज़रूरी है। जैसे कि मैंने बताया, जो ऑथर हैं वो सुबह नहीं जग पा रही थी जल्दी, फाइव टू वन का उन्होंने रूल अपनाया, five four three two one. Alarm को बंद करने की बजाय, स्नूज करने की बजाय वो सीधा बिस्तर से बाहर निकल गई। तो आपका जो है कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आप अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स दूसरों के सामने रख पाएंगे, उन पर काम कर पाएंगे। नेगेटिव थॉट्स जो हैं और जो बेवजह की चिंताएं हैं उनको रोकने के लिए भी ये नियम बड़ा काम का है, क्योंकि हम सिर्फ सोच रहे होते हैं, एक्शन नहीं करते। तो फाइव टू वन की गिनती गिनिए, जैसे रॉकेट लॉन्च होता है, five four three two one, और अपना काम करना शुरू कर दीजिए। चिंता करने की, ओवर थिंकिंग की जो आदत है उसको आप मिटा सकते हैं, किसी भी डर को आप हरा सकते हैं। जब आपके दिमाग पर आपका कंट्रोल होगा तो आप उन चीज़ों के बारे में सोच पाएंगे जो आपको हैप्पीनेस देती हैं। अब बात करते हैं ये 5 second rule काम कैसे करता है। जब 5 से लेकर के 1 तक आप उल्टी गिनती गिनते हैं और तुरंत एक्शन ले लेते हैं, तब आपका ध्यान काम की तरफ लग जाता है बजाय कि बहानों के। इसीलिए दिमाग उन चिंताओं को, डर को, हिचकिचाहट को सोचता ही नहीं है। आपका खुद पर कंट्रोल बढ़ जाता है, आप सेल्फ कंट्रोल हो जाते हैं और आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है। फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्शन लेना पसंद करते हैं बजाय कि सोचने के। ऐसे स्टेप लेते रहने से आप में एक हैबिट डेवलप हो जाती है और आपको मालूम है कि एक आदत ही होती है जो इंसान को बनाती है और बिगाड़ती है। तो संवरना है या बिगड़ना है, ये आप पर डिपेंड करता है। ऐसे स्टेप लेना शुरू कीजिए जिससे आपके दिमाग में अच्छी आदतों का लूप बन जाए, दिमाग बहाने बनाना बंद कर दे। अब बात करते हैं कि इस रूल की शुरुआत आप कैसे कर सकते हैं। द 5 second rule सुनने में बहुत ईजी लग रहा है कि भाई क्या करना है, कोई भी काम शुरू करने से पहले अगर कोई थॉट आ रहा है 5 4 3 2 1 बोलिए, काम शुरू कर दीजिए, दूसरा थॉट ही मत आने दीजिए। इतना ईजी नहीं है। जो ऑथर हैं Mel Robbins, वो कहती हैं कि इस रूल को शुरुआत में तो सिर्फ सुबह जल्दी उठने में अप्लाई करें। आप जितनी बजे सो करके उठते हैं उससे आधे घंटे पहले का अलार्म लगाएं और सुबह जैसे ही अलार्म बज रहा है 5 4 3 2 1 और उठ जाइए। ज़्यादा लोगों के लिए सुबह उठना बहुत मुश्किल टास्क होता है। किसी को लगता है कि बारिश में सुबह सुबह की नींद प्यारी होती है, किसी को लगता है सर्दी में सुबह की नींद प्यारी होती है, किसी को लगता है कि गर्मी में सुबह की नींद प्यारी होती है। वो सुबह की नींद बड़ी प्यारी है, लेकिन सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने मॉर्निंग में अपना रूटीन चेंज कर दिया, सुबह को जीत लिया, तो आप अपने दिन को जीत सकते हैं। जो ऑथर हैं वो भी सुबह जल्दी उठने को लेकर के परेशान थी, लेकिन फिर उन्होंने रूल अपनाया 5 4 3 2 1, स्नूज करना बंद किया अलार्म को, सीधा अलार्म बंद किया और बेड से बाहर निकल गई। 5 second rule का जो कंट्रीब्यूशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत बड़े बड़े टास्क आप कर सकते हैं, हिम्मत वाले काम कर सकते हैं, और जितने बड़े सेलिब्रिटीज़ को आप देखते हैं, आपको लगता है कि इन्होंने तो कमाल कर दिया। वो सेक्रीफाइस करते हैं, अपनी जो बुरी आदतें हैं उन्हें गायब कर देते हैं, जो सुबह की प्यारी नींद है उसे गायब कर देते हैं, अपने डेली रूटीन में जो इंजॉयमेंट का टाइम है उसे कम कर देते हैं, थोड़ा सा अपने रूटीन को अपने गोल के अकॉर्डिंग सेट करते हैं और कमाल करके दिखाते हैं। बहादुरी के बारे में बात कर रहा था, द 5 second rule जो है ये आपको बहादुरी बना देता है। एक एग्जाम्पल आपको देता हूँ रोजा पार्क्स का। इन्होंने एक दिन व्हाइट अमेरिकन के लिए अपनी सीट छोड़ने से मना कर दिया, बहादुरी का प्रदर्शन किया। इनसे पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया, तो कहते हैं कि मैंने ये करने से पहले सोचा ही नहीं, तुरंत इमीडिएटली मैंने रिएक्ट किया। ये ख्याल जो था उनके मन में अचानक आया क्योंकि वो ब्लैक होने का भेदभाव जो है इसको झेल चुकी थी, परेशान हो चुकी थी, इसलिए इमीडिएटली उन्होंने कहा कि मैं सीट नहीं छोड़ रही हूँ। तो ये जो इमीडिएटली आप एक्शन लेते हैं, बस यही आपकी हैबिट्स, जो बुरी हैबिट्स हैं उनको ब्रेक कर देते हैं। रोज़ाना हमारे सामने बहुत सारे डर होते हैं और जो 5 सेकंड का रूल है ये हेजिटेशन को तोड़ सकता है। आप एक्शन लेने में बहुत कंफर्टेबल हो सकते हैं। जैसे मीटिंग्स में अगर आपको आइडियाज़ बताने हैं, आप हिचकिचा रहे हैं या किसी काम को शुरू करने में हिचकिचा रहे हैं, डर है आपको कि कहीं फेल ना हो जाए, तो इस रूल का इस्तेमाल कीजिए, आपको सिर्फ और सिर्फ सक्सेस मिलेगी। द 5 second rule से आप अपनी हेल्थ को भी सुधार सकते हैं, अच्छी आदतें अपने रूटीन में शामिल कर सकते हैं जिससे आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। आप प्रॉपर डाइट जो है उसको फॉलो कर सकते हैं, एक्सरसाइज का रूटीन बना सकते हैं। आपको मालूम है कि मुझे क्या करना है लेकिन बस कर नहीं रहे हैं, तो बस ये 5 सेकंड का रूल अप्लाई कीजिए। सुबह जल्दी जगिए और खुद से कहिए कि आज दौड़ने के लिए जाना है, 5 4 3 2 1 निकल जाइए। रुकिए मत इससे पहले कि दूसरा बहाना दिमाग में आ जाए। प्रॉपर डाइट फॉलो करनी है, बस 5 4 3 2 1 फॉलो कीजिए। रुकिए मत इससे पहले कि दिमाग दूसरे बहाने बनाना शुरू कर दे, क्योंकि दिमाग भी एक तरीके से मशीन की तरह काम करता है, उसको पहले से एक्सक्यूजेस पता है। आप जैसे ही कहेंगे कि आज सुबह जल्दी जगना है, दिमाग आपको 70 बहाने देगा और आप फिर से आलस की तरफ बढ़ जाएंगे। द 5 second rule से आप अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी बढ़ा सकते हैं। यस, आप अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी का जो लेवल है उसे 100% से भी ऊपर लेकर के जा सकते हैं। इसके लिए आप डिस्ट्रैक्शन से दूर हो जाएंगे जैसे ही 5 second rule अपनाएंगे, क्योंकि आपके पास में समय नहीं होगा दूसरे थॉट्स लाने का, दूसरी बातों के बारे में सोचने का। आज के टाइम में टेक्नोलॉजी है, इतने सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं और ऐसे में हर दिन नई हैबिट लाने के लिए पुरानी हैबिट को तोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। 5 second rule जो है ये बड़ा कमाल का है और ऑथर Mel Robbins कहते हैं कि आप सुबह का समय जो है अपने ज़रूरी कामों के लिए रखिए, वो काम जो आपके लिए सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है उनकी लिस्ट बनाइए। और जैसा उन्होंने बताया कि सबसे पहले अप्लाई करना है 5 second rule को सुबह जल्दी जगने के लिए, तो सुबह के जो आवर्स हैं, जो मॉर्निंग आवर्स हैं, उनको प्रोडक्टिव बनाइए और पॉजिटिविटी लाइफ में ऐड कीजिए। कमाल करके दिखाइए, कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। देखते रहिए हर सोमवार सुबह 9:30 बजे मेरे साथ एक नई कहानी और हर शुक्रवार सुबह 9:30 बजे लर्निंग सीरीज का एक नया वीडियो।